नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष, आपका मेरे चैनल Health India के आज के इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Insomnia की, यानी अनिद्रा की। दोस्तों, एक सर्वे पूरे वर्ल्ड में हुआ था, उसमें पाया गया था कि 35% लोगों में, पूरे संसार के 35% लोगों को नींद की प्रॉब्लम रहती है, यानी कि उनको रात में ठीक से नींद नहीं आती, वो पूरी गहरी नींद में सो नहीं पाते। बहुत सारे लोग इस अनिद्रा की समस्या को बहुत हल्के में ले लेते हैं। उनको रात में नींद नहीं आ रही है, 10 से 15 दिन हो गए, रात में नींद बहुत कम आ रही है, तो लोग इसको बहुत हल्के में ले लेते हैं। लेकिन इस समस्या को दोस्तों हल्के में बिल्कुल नहीं लेना चाहिए, क्योंकि हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा घातक रोग पैदा हो सकते हैं अगर हमें काफ़ी लंबे समय तक नींद नहीं आती है। अगर दोस्तों हमें नींद आए एक महीना हो गया है या 15 दिन हो गए हैं, या नींद बहुत कम आ रही है, जैसे 2 घंटे नींद आ रही है या पूरी रात्रि में 3 घंटे नींद आ रही है, तो इससे हमें आगे चलकर बहुत बड़े नुकसान हो सकते हैं। हमारा शरीर में कुछ ऐसी बीमारियां लग सकती हैं जो बहुत ज़्यादा घातक हैं। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा होम्योपैथी के एक ऐसे पेटेंट के बारे में जिसका अगर आप प्रयोग करेंगे तो आप अपनी अनिद्रा की समस्या को हमेशा हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और उसके साथ साथ बेल का आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि आखिर Insomnia किसे कहते हैं। अगर आप सोने के लिए बिस्तर पर चले गए, आपने अपने सारे काम ख़त्म कर लिए और आप सोने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, बिस्तर पर लेट चुके हैं और सोना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आपको 1 घंटे तक नींद नहीं आती या 2 घंटे तक नींद नहीं आती, तो ये Insomnia है। दूसरा दोस्तों, Insomnia के दूसरे लक्षण ये हैं कि आप सोते समय तो ठीक से सो जाते हैं, लेकिन रात्रि में आपकी आंख खुल जाती है। जैसे आप सो गए 9 बजे या 10 बजे आप सो गए और फिर 12 या 1 बजे आपकी आंख खुल जाती है और फिर पूरी रात आपको नींद नहीं आती, तो ये भी Insomnia के लक्षण हैं। दोस्तों, Insomnia का तीसरा लक्षण ऐसा है कि उसको पूरी रात नींद ही नहीं आती, ना तो शुरुआत में आती, ना रात्रि में मध्य में आती, ना सुबह आती, यानी पूरी रात उसको नींद नहीं आती। ये Insomnia का सबसे घातक लक्षण है। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि किसको Insomnia नहीं कहते हैं। कई दफ़ा हमारे मन के अंदर वहम हो जाता है कि मुझको Insomnia हो गया है, लेकिन दोस्तों अगर ऐसा आपके साथ लगातार 15 दिन तक हो रहा है, लगातार 1 महीने से आपके साथ ऐसा हो रहा है, तो ही आपको Insomnia है। अगर आपको 2 दिन से आपकी नींद डिस्टर्ब है, 3 दिन से नींद डिस्टर्ब है, तो ये Insomnia नहीं है। अगर ये ही लगातार आपको 15 दिन तक हो रहा है या 1 महीने तक हो रहा है, ऐसा ही पैटर्न आपका 1 महीने से चल रहा है या कम से कम 15 दिन से चल रहा है, तो ही आप मान के चलें कि आपको Insomnia हो गया है। तो दोस्तों, अब जान लेते हैं कि कौन सी बेस्ट होम्योपैथिक दवाई है। मैंने Insomnia की बहुत सारी होम्योपैथिक दवाई देखी है, लेकिन एक दवाई जिसका रिजल्ट मैंने सबसे अच्छा पाया है इसका नाम है दोस्तों एडल। एडल ये जर्मनी का एक ब्रांड है और एडल ब्रांड का जो 25 नंबर आता है ये अनिद्रा में बहुत ही अच्छा काम करता है। तो जिनको Insomnia की समस्या है, जिनको अनिद्रा की समस्या है, वो एडल का 25 नंबर इस्तेमाल करेंगे तो उनको बहुत ही अच्छे रिजल्ट इसके दिखाई देंगे। दोस्तों एडल 25 के अंदर कुछ ऐसी होम्योपैथिक दवाई इस्तेमाल की गई हैं जो आपके मस्तिष्क को रिलैक्स करती हैं। मस्तिष्क में अगर बहुत ज़्यादा विचार चल रहे हैं तो विचारों को शांत करती हैं, आपके मन को शांत करती हैं और स्वस्थ नींद लाने में काफ़ी हेल्पफुल हैं। दोस्तों एडल 25 के अंदर जो होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन है उसमें जो सबसे पहली दवाई है इसका नाम है अर्जेंटम नाइट्रिकम। दूसरी दवाई कोफिया है, स्टेफिसगेरिया है, एविना सेटाइवा है, जिंकम है। तो ये इस तरह की दवाइयाँ हैं सभी जो आपके मस्तिष्क को शांत करती हैं, विचारों को ख़त्म करती हैं। अगर आपको कोई तनाव है, एंजाइटी है, घबराहट है तो उसको ठीक करती हैं। तो ये पूरा कॉम्बिनेशन मिलकर आपको एक गहरी और स्वस्थ नींद देने का काम करता है। दोस्तों अब मैं आपको इसको प्रयोग करने का तरीका बता देता हूँ। इसको आप आधे कप पानी में इसकी 10 बूंद डाल लीजिए और दिन में 3 बार इस्तेमाल कीजिए। अगर आपकी समस्या क्रोनिक है, यानी आपकी समस्या काफ़ी पुरानी हो गई है, तो इसमें आप 10 बूंद की जगह 15 बूंद भी डाल सकते हैं, 20 बूंद भी डाल सकते हैं। तो आप अपनी समस्या के अनुसार ये तय कर लें। पहले कुछ दिन 10 बूंद लेके देखें, अगर उससे नींद नहीं आ रही है तो आप 15 बूंद कर लें, 20 बूंद तक आप कर सकते हैं। इस दवाई का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, इसको आप बेझिझक इस्तेमाल कर सकते हैं। दिन में 3 बार इस्तेमाल करनी है और रात वाला डोज जब आप बिस्तर पर सोने के लिए जाएं उससे ठीक 1 घंटे पहले आपको रात वाला डोज लेना है। दोस्तों मैं आपको इस दवाई का प्राइस बता देता हूं। ये किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से 250 रुपये के आसपास आपको मिल जाएगी। वैसे तो ऑनलाइन कंपनियां भी इसको देती हैं, तो अगर आप ऑनलाइन मंगा रहे हैं तो, तो आपको छूट भी मिल सकती है। तो लगभग आपको ये 210 से 250 के बीच में आसानी से मिल जाती है और एक शीशी आपकी एक महीना पूरा चलेगी, यानी एक महीना एक शीशी काम करेगी। दोस्तों आप इस दवाई को लगभग 2 महीने तक लें तो आपकी जो अनिद्रा की समस्या है उसका रूटीन ठीक हो जाएगा। जो रूटीन आपने बिगाड़ा हुआ है, क्योंकि व्यक्ति ही अपना रूटीन को बिगाड़ता है, तो आपके रूटीन को ठीक करने के लिए समय पर आपकी नींद आए, समय पर आपकी नींद खुले सुबह के समय, तो आपके रूटीन को ये दवाई बिल्कुल ठीक कर देगी। तो लगातार आप इसका 2 महीने तक इस्तेमाल करेंगे तो आपकी अनिद्रा की समस्या हमेशा हमेशा के लिए बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दोस्तों इसी के साथ आज का ये वीडियो समाप्त करते हैं। मेरे चैनल पर मैंने सभी प्रकार की यौन समस्याओं के ऊपर भी अपने वीडियो बनाए हुए हैं। अगर आपको किसी प्रकार की यौन समस्या रहती है तो आप मेरे चैनल Health India पर जाकर मेरे वो सभी वीडियो देख सकते हो और जान सकते हो उन समस्याओं का कारण, उनके लक्षण और उनकी सबसे अच्छी होम्योपैथिक दवाई। आज का ये वीडियो समाप्त करते हैं। आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आप सभी को मेरा नमस्कार।